दोस्तों क्या हाल है, मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो आज का जो वीडियो है उसमें मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसको यूज़ करने के बाद आपका डिवाइस का पूरा लुक जो है वो S23 Ultra की तरह हो जाएगा, जो कि आपको पता है कि सैमसंग का फ्लैगशिप डिवाइस है, अभी लेटेस्ट जो है लॉन्च हुआ है, ठीक है। तो आपके पास ज़रूरी नहीं है आपके पास कोई सा भी डिवाइस होगा, किसी भी ब्रांड का डिवाइस होगा, आप उसे कन्वर्ट कर सकते हैं S21 Ultra से। तो कैसे करना है और कैसे नहीं, सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए आज का वीडियो यहाँ पे शुरू करते हैं। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक यहाँ पे ट्रिक दिखाने वाला हूँ, हिडन फीचर दिखाने वाला हूँ आपके सैमसंग के डिवाइस का, ठीक है। वो फीचर कौन सा है वो देख लीजिए, उसके बाद मैं आपको ये ट्रिक बताऊंगा। तो ये ट्रिक है, सबसे पहले आपने जाना है एक्सेसिबिलिटी वाली सेटिंग में, ठीक है। एक्सेसिबिलिटी सेटिंग आपने फाइंड आउट करनी है अपने डिवाइस में। मुझे मिल गई है एक्सेसिबिलिटी। तो यहाँ पे जाने के बाद आपको बहुत सारी सेटिंग्स देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि आपको पता है। अगर आप चाहते हैं कि इन सभी के बारे में मैं डिटेल में वीडियो बनाऊँ, वो भी बना दूंगा, आप कमेंट कर देना है, ठीक है। तो चलिए अब आते हैं हमारे इस वाले ऑप्शन में, स्मोक, अ, स्पोकन असिस्टेंट। तो यहाँ पे ये ऑप्शन जो है सभी के डिवाइस में होगा, लेकिन आपको इसका ऑप्शन का काम क्या है ये आपको पता नहीं है। चलिए स्पोकन असिस्टेंट में हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे आपको स्प-, अ, स्पीक कीबोर्ड इनपुट अलाउड मिलता है ना, इसे जब आप ऑन करते हैं ना, ऑन करने के बाद ये काम कैसे करता है, मतलब आपने ऑन तो कर दिया, अब क्या होगा। फॉर एग्जांपल मैं यूट्यूब यहाँ पे ओपन कर देता हूँ। मैं यूट्यूब अपना ओपन यहाँ पे कर दिया। ओपन करने के बाद जैसे मैं कोई चीज़ यहाँ पे सर्च करता हूँ, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं लिखता हूँ यहाँ पे हेलो।
H E L O. Hello.
देखो जैसे मैंने यहाँ पे टाइप किया तो जो है फ़ोन खुद बोल रहा है एच ई एल ओ, और मैं जैसे मैंने स्पेस दिया वो बोल रहा है हेलो। मतलब कि आप कुछ भी लिखेंगे वो आपका असिस्टेंट बोलेगा कि आपने क्या लिखा है, तो ठीक है। तो ये काम ये करता है, जैसे कि आपने यहाँ पे देख लिया। अब उसके बाद जो है आपको मैं ट्रिक बताने वाला हूँ, तो वो ट्रिक कौन सी है आप ध्यान से देखना है यहाँ पे। तो दोस्तों इसके लिए आपको दो एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। फिलहाल आप देखिए, अगर आपको अच्छी लगेगी तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले आता है हमारा S23 Launcher, जो कि सबसे बेस्ट लॉन्चर है आज तक का, ठीक है। जैसे आप इसे ओपन करेंगे तो आपको फ़ोन का लुक बिल्कुल इस तरह हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। आप ऊपर को करेंगे, ठीक है, आप ऊपर की तरफ करेंगे तो आपका जो है मेन्यू यहाँ पे ओपन हो जाएगा। वो बिल्कुल क्विकली भी वर्क करता है, आप, आप ये मत सोचना कि स्लोली वर्क करता है, और हर चीज़ आपको जल्दी ही यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आपको इसको, आपने जो है इसको, अ, लॉन्च, इस लॉन्चर को आपने बाय डिफ़ॉल्ट चूज़ कर लेना है। उसके बाद आपने इसे डिफ़ॉल्ट चूज़ कैसे करना है, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना स्क्रीन पे, फिर आपको इस तरह का मेन्यू आएगा। फिर आपने सेटिंग वाले ऑप्शन में यहाँ पे जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आप ध्यान से डिफ़ॉल्ट, अ, डिफ़ॉल्ट Launcher सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपने फिर यहाँ से यस करना है। फिर आपने गैलेक्सी Launcher को यहाँ पे आपने चूज़ कर लेना है, जो कि आपके बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे सेट हो जाएगा और कभी भी हटेगा नहीं, जैसे, ठीक है। तो ऐसे करना है। उसके बाद जो है आप, आपने अपना नोटिफिकेशन पैनल को कैसे चेंज करना है S23 Ultra की तरह, उसके लिए भी आपको एक एप्लीकेशन ज़रूरत पड़ेगी। जैसे मैंने दो एप्लीकेशन आपको दिखाई थी, तो वो एप्लीकेशन आपने ओपन करनी है। उसके बाद तो ये ऑलरेडी मैंने एप्लीकेशन डाउनलोड करके रखी हुई है। जब इसे फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो आपने परमिशन यहाँ पे दे देनी है, एग्री।
कुल मिला के आपने सारी परमिशन यहाँ पे आपने दे देनी है, जैसे मैं यहाँ पे दे रहा हूँ। सभी परमिशन मैंने दे दी है। मेरा जो है Launcher यहाँ पे सॉरी नोटिफिकेशन पैनल अब आ चुका है। वो कैसे मैं जैसे नोटिफिकेशन पैनल नीचे करूँगा ना, ठीक है, वैसे आप जैसे तो हमारा जो नोटिफिकेशन पैनल है पूरा S twenty one sorry S twenty three ultra की तरह यहाँ पे हो चुका है और आपका डिवाइस का लुक भी यहाँ पे बिल्कुल चेंज हो चुका है। आप यूज़ कीजिए, काफ़ी मज़ेदार है। बाकी आपका आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स पे कमेंट ज़रूर करना। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।